अगली खबर आ रही रीवा जिले से, जहां स्कूल शिक्षा विभाग के संयोजकत्व में 66वीं राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता के तहत कबड्डी प्रतियोगिता का प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने शुभारंभ किया। इस अवसर पर सांसद जनार्दन मिश्र भी उपस्थित रहे। देवतालाब स्टेडियम में बच्चों द्वारा प्रस्तुत रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रमों के साथ प्रतियोगिता का शुभारंभ हुआ। विधानसभा अध्यक्ष ने मसाल प्रज्वलित कर एवं खेल ध्वज का आरोहण करते हुए विधिवत प्रतियोगिता के उद्घाटन की घोषणा की। इस अवसर पर प्रदेश के 10 संभागों से आए खिलाड़ियों ने आकर्षक मार्च पास्ट की प्रस्तुति दी। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि गिरीश गौतम ने अपने उद्बोधन में कहा कि खेलों को खेल की भावना से खेलना चाहिए। जरूरत इस बात की है कि बच्चों को उनके रुचि के अनुरूप खेल खेलने दें। खेलों से शारीरिक व मानसिक विकास होता है। श्री गौतम ने कहा कि कबड्डी का खेल हमारे देश का प्राचीनतम खेल है और कबड्डी की महारत को सभी ने स्वीकारा है। इस खेल को पुनर्जीवित करने के सभी प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि देवतालाब एवं नईगढ़ी के आसपास के लोग इस खेल आयोजन का पूरा आनंद उठाएंगे और खिलाड़ियों से सीख लेकर इस अंचल की ग्रामीण प्रतिभाएं भी आगे आएंगी। विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि देवतालाब एवं नईगढ़ी के जनमानस द्वारा खिलाड़ियों को अपनी तरफ से व्यवस्थाएं व सुविधाएं देने का प्रयास किया गया है ताकि बाहर से आने वाले खिलाड़ियों को किसी तरह की परेशानी ना हो और वह देवतालाब के ब्रांड एम्बेसडर बनकर जाएं और देवतालाब की सुखद अनुभूति व यादें उनके मानस पटल पर अंकित रहें। श्री गौतम ने व्यवस्थित आयोजन के लिए प्रशासन एवं खेल विभाग की सराहना की। इससे पहले जिला शिक्षा अधिकारी ने स्वागत उद्बोधन देते हुए अतिथियों सहित प्रदेश के विभिन्न संभागों से आए खिलाड़ियों व ऑफिशियल्स का स्वागत किया। सरस्वती जी की प्रतिमा के सम्मुख दीप प्रज्वलन के साथ कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। विद्यालय के छात्र छात्राओं ने मध्य प्रदेश गान की प्रस्तुति दी। विभिन्न विद्यालयों की छात्राओं ने रंगारंग कार्यक्रम प्रस्तुत किए। कार्यक्रम का संचालन पूर्व जिला शिक्षा अधिकारी मोहनलाल तिवारी एवं विवेक नामदेव ने किया। कार्यक्रम के अंत में आभार प्रदर्शन संयुक्त संचालक स्कूल शिक्षा SK Tripathi ने किया। इस अवसर पर अपर कलेक्टर शैलेंद्र सिंह, SDM AP Dwivedi, Bhajpa अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह, राम सिंह, विद्या प्रकाश श्रीवास्तव, पूर्व जिला पंचायत उपाध्यक्ष राहुल गौतम, प्राचार्य देवतालाब महाविद्यालय डॉक्टर HN Gautam, जनपद अध्यक्ष नीलम सिंह, जिला पंचायत सदस्य देवेंद्र शुक्ला, सरपंच देवतालाब सरिता सिंह, शिव पूजन शुक्ला, सुरेंद्र सिंह चंदेल, अखिलेश सिंह, नरेंद्र मिश्रा, पुष्पेंद्र गौतम, मन्नू गुप्ता, संभागीय खेल अधिकारी MK Dholpuri, DPC Sanjay Saxena, योजना अधिकारी सुदामा गुप्ता, तहसीलदार मार्को सहित शिक्षा विभाग के अधिकारी कर्मचारी तथा बड़ी संख्या में खेल प्रेमी जन उपस्थित रहे। उल्लेखनीय है कि 4 दिवसीय राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में प्रदेश के 10 संभागों के 1000 से अधिक बालक एवं बालिकाएं भाग ले रहे हैं। प्रतियोगिता में देवतालाब एवं नईगढ़ी में कबड्डी के मैच आयोजित किए जा रहे हैं। सेमीफाइनल मैच 22 नवंबर को नईगढ़ी में होंगे, जबकि 23 नवंबर को समापन एवं फाइनल मैच देवतालाब स्टेडियम में संपन्न होंगे। विधानसभा अध्यक्ष के मार्गदर्शन में देवतालाब के जन समुदाय द्वारा की गई व्यवस्थाओं व सुविधाओं की प्रदेश के संभागों से आए खिलाड़ियों एवं ऑफिशियल्स ने मुक्त कंठ से सराहना की।
जाता हुआ आपके अभिनंदन के लिए रीवा के देव तालाब की नगरी में पधारा है। हमारे देव तालाब
सुरक्षित करने का कष्ट करें और वहां से मैच का आनंद लें। मैं ये नहीं कहूँगा कि उनको बाहर करें, कृपया आप उनको निवेदन करें और कहें कि आप बैरिकेडिंग के बाहर मैच का आनंद लें।
जब तक ये बैरिकेडिंग से बाहर नहीं होते तब तक ये प्रतियोगिता प्रारंभ न करें। बैरिकेडिंग से बाहर करें सभी खिलाड़ियों को, वहां से बोले सभी लोग बाहर आ जाएं।
रहे बरसता हर पल यूं ही आपका प्यार, हम पर रहे बरसता हर पल यूं ही आपका प्यार, आपका स्वागत
कर रहा हूं अपर संचालक के माननीय जी का स्वागत करें। हमारे बीच में हमारे जिले के अपर कलेक्टर सम्मानित शैलेंद्र मऊगंज के SDM जिनके अथक प्रयासों से प्रतियोगिता फलीभूत हो रही है, आदरणीय का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करें। मैं निवेदन कर रहा हूं उत्कृष्ट विद्यालय के प्राचार्य है। सबसे पहले है इंदौर संभाग। इंदौर संभाग जो पूरे विश्व में, पूरे भोपाल जहां झीलों का शहर, जो मध्य प्रदेश की राजधानी होने का गौरव प्राप्त किया है। इसके पश्चात है शहडोल संभाग। हमारा छोटा भाई जो हमारे संभाग के साथ था, अब अलग होकर भी हमारे साथ है। शहडोल संभाग के प्रतिभागी कदम से कदम मिलाते हुए आगे की ओर बढ़ते हुए, और इसके पीछे है मेजबान संभाग रीवा संभाग। रीवा सफेद शेरों की है धरती, जहां से सम्मानित श्री गिरीश गौतम जी अध्यक्ष मध्य प्रदेश विधानसभा नेतृत्व कर रहे हैं। ये बहुत बड़े गौरव की बात है। यहाँ भी कई अर्जुन अवार्डी कैप्टन बजरंगी प्रसाद जी पहले अर्जुन अवार्डी रहे हैं, जो हमारे रीवा से रहे हैं। गामा पहलवान।
किया गया। मैं बच्चों, मैं किताब एक आपकी एक पत्रिका मिली मुझे, मैंने उसको पन्ना फाड़ के देखा उसको, मुझे बड़ी अच्छी बात लगी जो उसमें लिखा हुआ है। उसमें लिखा हुआ है कि क्या आपसे सवाल किया गया है, आपसे सवाल है उसमें, क्या वास्तव में खेल को खेल की भावना से खेलते हैं? क्या आप स्वयं ने खेलकर अपने दल के लिए खेलते हैं? क्या आप अपने दल नायक का आदेश बिना प्रश्न अथवा आलोचना के मानते हैं? क्या आप निर्णायक के निर्णय को दृश्य से स्वीकार करते हैं? क्या आप जीतने पर वो कम है? केवल भोलेनाथ से ये जरूर कामना करता हूं कि जब आप 23 तारीख को यहां से रवानगी प्राप्त करें, हमारे बच्चे पूरे प्रदेश से आए हुए, तो वो कम से कम एक हमारा देवतलाब का ब्रांड एम्बेसडर बन करके जाए, केवल देवतलाब का नाम ले पूरे प्रदेश के भीतर। इसलिए मैंने आग्रह किया था देवतलाब के क्षेत्र की जनता की ओर से। इस अवसर पर हमारे बीच में आए हुए इंदौर के प्रकाश गौड़ जी, जो संभाग को देख रहे हैं, क्या यहाँ आसपास हो? आ जाए, जिनका नाम मैं बुलाता हूँ यहाँ आ जाए। मैं आग्रह करता हूं, चूंकि ये मंडल हमारे संजय सोनी का है, तो पार्टी की तरफ से उनसे आग्रह करता हूं कि इनका सबका वो माल्यार्पण से स्वागत करें। कबड्डी शालेय प्रतियोगिता का आयोजन यहाँ किया जा रहा है। 4 दिवसीय होगा, 20 को, 21 को, 22 को, 23 को। तो 20 का आज आप उद्घाटन देख ही रहे हैं, 21 को और 22 को 2 दिन 2 स्थानों पे होगा, देवतलाब में होगा और आधा नई गढ़ी में होगा। फिर 22 तारीख को जो सेमीफाइनल्स है, 3 सेमीफाइनल्स होंगे, तो सेमीफाइनल्स सारे के सारे वहीं होंगे, नई गढ़ी में होंगे। और फिर फाइनल्स जो थे मैच निकलेंगे उनका सबका फाइनल यहाँ होगा। और मुझे खुशी है इस बात की कि ये अवसर देवतलाब को मिला है और पूरे प्रदेश के दसों संभाग से हमारे बच्चे आए हैं, बच्चियाँ आई हैं, जो अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन करने का प्रयास करेंगे। ये खेल होने से 2-3 चीज़ों का फ़ायदा होता है। एक तो फ़ायदा ये होता है कि जो खिलाड़ी आए हैं उनका स्वयं का शरीर इससे पुष्टता की ओर बढ़ता है। और जब हम कहते हैं कि फिट इंडिया और खेलो इंडिया, मोदी जी के इस नारे के साथ हम बढ़ते हैं, तो खेलेंगे तो फिट रहेंगे और बच्चों को खेलने तो खेलो इंडिया, फिट इंडिया खेलो इंडिया का नारा इससे चरितार्थ होता है। दूसरा उसका जो फ़ायदा ज़्यादा मिलता है अपने को, हमारे यहाँ स्कूल के बच्चे हैं, वो जब इस खेल को देखेंगे तो उनको भी एक प्रेरणा प्रोत्साहन मिलेगा और वो भी इस बात का प्रयास करेंगे कि हमको भी खेलना चाहिए। तो एक उत्प्रेरणा का काम करता है, प्रेरणा का काम करता है, प्रोत्साहन का काम करता है। इसलिए हमारे यहाँ के बच्चे भी उसमें खेल में भाग लें, आगे चल कर के खेल हो। वैसे भी इसके बाद भी क्षेत्रीय स्तर पर चूँकि विधायक ट्रॉफियाँ हुआ करती हैं, तो हम प्रयास करेंगे कि इस तरह का खेल लगातार हमारे विधानसभा में हो। हमारे यहाँ से बच्चे निकल करके इसी तरह से आए जैसे ये बच्चे संभागों से आए हैं, इसलिए इसका ये फ़ायदा है।